तो क्या आपने कभी सोचा हैं कि आखिर ग्यूतारो दाकी डीमन क्यों बने जिनको नहीं पता हैं ग्यूतारो दाकी डीमन स्टेशन 2 में एंटर्टेन्मेंट डिस्ट्रिक के में विलेंस हैं और किसी को अगर पूरे एनमे के रेकप चाहिए तो प्लेले इस बना के रखें लि और फैमिली में पैदा होता है उसके वाज़े से उसकी मौम उसे बहुत जादा मारती थी जिसके वाज़े से उसके अपीरेंस और भी जादा खराब हो जाती है जब ग्यूतारो डिस्ट्रिक के गलियों में घूमता था तब वहां के बच्चे उसके मज़ा को बढ़ा करके जहिल देता था फिर कुछ दिनों बाद ग्यूतारो की चोटी बहुन होती है लेकिन ग्यूतारो के मुकाबले उसकी अपीरेंस बहुत सुंदर थी इसके वज़े से डिस्ट्रिक के लोग उससे बहुत अच्छे से बात करते इस वज़े से ही उनकी मौम ग्यूतारो के साथ उसकी छोटी बहुन को भी मारती थी जिस्टर्बिंग भी ती लेकिन उसकी चोटी बहुन के अपीरेंस उसकी मौम से जाद अच्छी सब होने के बाद भी उसकी बहुत ध्यान रखता था एक दिन उन दोनों की मौम उम्य नाम की विमार की वाज़े से मारी जाती हैं और इस डिस्ट्रिक के एक बड़े घर में काम मिल जाता है और यूतारो को money collector बना देते हैं एक दिन उमे का एक customer यूतारो की appearance को लेकर उसकी बहुत insult करता है उमे को ये बात पसंदने आती है और वो उस customer की आँखाट देती है वो आदमी असल में एक higher rank swordman था इसलिए उसने गुसे में आकर उसे बहुत मारा और जला कर मरने के लिए छोड़ दिया यूतारो को जब ये पदा चला तब वो भाग कर उमे के पाँ जाता है और रोने लगता है उसे उठा कर वो मदद मागने लगता है लेकिन कोई मदद निकरता है उसराद ग्यूतारो को मिलता है अपर्मून 6 डीमन दोमा जो कि इस वक्त अपर्मून 2 है दोमा उसे बोलते हैं कि अगर दोनों डीमन बन जाते हैं तो वो अपनी भेन के जान भी बचा सकते हैं ग्यूतारो उमे को बचानने के लिए हाग कर देता है और दोनों डीमन बन जाते हैं कई साल बीचते हैं और दोनों कहीं लोगों को मारते हैं और अपर्मून 6 के पोजिशन को हासल करते हैं उमे बन जाती है दाकी और ग्यूतारो बन जाता है ग्यूतारो दाकी डिस्ट्रिक के घर में वारभी में नाम से रहने लगती है एक दिन दाकी अपने ब्लड डीमनाट से कुछ लोगों को और साथ है तेंगन उजूई की तीन वाइब्स माकियो सूमा और नाचुरो को भी किड्नाप कर लेती है दाकी साथ में जैनित्सू को भी ट्रैप करती है क्योंकि उसे पदा चल चुका था कि जैनित्सू असल में एक डीमन स्लेर है दाकी को डीमन स्लेर तांजिरो से लड़ते हुए मुजान की मेमरी में एक आदमी दिखता है दाकी ये देखकर हैरान हो जाती है कि मुजान भी किसी डरता है हाफ डीमन एजुगो से लड़ते हुए साउंड हाश्यर तेंगेन उजो ही दाकी की गर्दन कार देता है तब उसकी बॉडिस के अंदर से निकलता है ग्यूतारो जिसकी ब्लड डीमन आर्ट ब्लड सिकल जिसकी वज़े से वो किसी पोईजन कर सकता था तब सब को पदा चलता है कि दाकी और ग्यूतारो को मानने के लिए उन दोनों की गर्दन एक साथ काटने होगी कुछ दिर बाद तांजिरो हिनों कामी कागुरस से ग्यूतारो की गर्दन और जैनित सो अपने थंडर बीडिंग और लाइट जितनी स्पीट की वज़े से दाकी की गर्दन कार देते हैं उन दोनों की सर रोल होकर आमने सामने आते हैं और एक दूसरे से लड़ने लगते दोनों तांजिरो ग्यूतारो के मुव पकड़कर उसे चुप होने के लिए बोलता है दाकी उनको मरते देग ग्यूतारो जोड़ से उमे नám चिलाते हैं और फिर उसे अपनी पास्ट लाइफ और उन दोनों का असरी नाम याद आते हैं दाकी को ग्यूतारो हेवण की तरफ छोड़ कर हेल के तर जाने लगता है दाकी उसके पीड़ पर चड़कर उसे याद देती है कि ग्यूतारो नों से प्रॉमिस किया था कि वो दोनों जहां भी जाएंगे साथ जाएंगे और दोनों हेल की फ्लेम्स में गायब होजाती है